जान लो, ये फोन तुम्हारी जान ले लेगा रेडियेशन्स और इलेक्ट्रमेगनेटिक फील्ड जो हमारे मुबाइल से जनरेट होती है, बनती है अगर उसके नुकसान आपको पता चल जाएं, तो अच्छे से अच्छा मुबाइल एडिक्ट भी इन सेल फोन से दूरिया बना लेगा अगर आपको ये पता चल जाए, कि बच्चों पर मुबाइल फोन के इस्तमाल का कितना बुरा सर पड़ता है तो आप लोगों के सामने अपने बच्चों के इंटेलिजन्स के नुमाईश करना बंद कर देंगें, जो आज तक आप करते आएं, ये कहते हुए, कि देखो ये कितना शार्प बच्चा है, अभी इसे मुबाइल चलाने लगा है और अगर आप ये बात जान जाएंगे कि मुबाइल फोन की रेडियेशन आपके शरीर पर क्या आप रभाव डालती है, जब आप इन्हें अपने शरीर के बहुत करीब रखते हैं, तो हो सकता है, आप में से बहुत से लोग अपने आगे की, पीछे की और चस्ट की ने रखना भूल जाएंगे, बने रही हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक, क्योंकि वीडियो के अंत में हम आपको पॉपिलर मुबाइल फोन की SAR, स्पेसिफिक अब्सॉप्शन रेट्स, रेटिंग बताने वाले हैं, ये जितनी कम होगी, फोन उतना कम घहा तक के लिए नहीं, विबिन शोदों से प्रूफ हो चुका है कि ये मुबाइल रेडियेशन कितनी खातक है, पर हम इनके बारे में जानने के बाद भी इन खत्रों को नजर अंदास करते आएं, तो ध्यान दीजिए, ये वीडियो एक और मौका है आपके लिए, और आपके तो शामार मानस्क्ता वाले मुबाइल के साथ बिदाते हैं, उतना अधिक ये इस रेडियेशन के एक्स्पोजर की चपेट में आ जाते है, उन्हें हरवाक्त ये डर सताता है क्योंका मोबाइल उनके हाथ से जूट न जाये, उन्हें मोबाइल के बिना कही रहना न पड़े ये होते हैं नुमोफोबिय के मरीज विभिन शोधो से प्रूफ हो चुका है कि लॉंग टम मोबाइल रेडियेशन एक्सपोजर से कैंसर हो सकता है सरदर्द हो सकता है एक जगा ध्यान लगाने में मुश्किले आने लगती है इसे अटेंशन डेफेसिट कहा जाता है मर्दों में तो नपुन सकता तकाने लगती है इस रेडियेशन से मर्दों और और तो दोनों में स्ट्रेस लेवल यानि तनाओ का स्तर एक नॉन मोबाइल यूजर के तुलना में काफी अधिक होता है दोस्तों ये मोबाइल रेडियेशन आपके दिमाग के रक्त संचार को प्रभावित करता है आपके ब्रेइन में ब्लड सर्कुलेशन को प्रभावित करता है और क्योंकि बच्चों की खोपड़ी में हड़्डियों की परत पतली होती है इस वज़ा से ये रेडियेशन उनके बढ़ते दिमाग पर सीधे वार करता है और आगे जाकर उनमें कैंसर होने के रिस्क को बढ़ाता है इसलिए अब ये कभी न कहना देखो ये कितना शार बच्चा है अभी से मुबाईल चलाने लगा है जान लो ये फोन तुम्हारी चान ले लेगा तो क्या किया जाए इस मुबाईल रेडियेशन से बचने के लिए आपको सिर्फ इतना करना है कि आने वाले 9 पॉइंट्स पे अमल करना है और आप इस घातक मुबाईल रेडियेशन से बच जाएगे तो ध्यान दीजिए बच्चों के हाथों में मुबाईल अगर देना बहुत ज़रूरी हो तो उन्हें मुबाईल हाथ में पकड़ाई है और हैंड्स फ्री और वीडियो कॉलिंग करने कहिए अगर वे फोन कान पर लगा कर वाइस कॉल लेंगे तो रेडियेशन डीप पेनिट्रेट कर जाएगा याने गहरे अंदर तक जाएगा हम तो ये सलाह देंगे कि इस्तेमाल कम से कम कराई है ज्यादा मुबाईल इस्तेमाल करने से बच्चों में पिंसर ग्रास्प इससे ब्रेस्ट कैंसर का खात्र होता है नमबर तीम महिलाएं और मर्द दोनों अपनी पिछली जेब में बिलकुल मुबाईल न रखें ये कमर के दर्द से लेकर शियाटिका जैसी अन्य बिमारियों का कारक भी पाया गया है मर्दों में पैंट के आगे की जेब में फोन रखने से न पन सकता और स्पर्म की संख्या में गिरावट आने की शिकायत आये दिन दर्च हो रही है तो बिलकुल बचें सामने रखने से नमबर चार जब आप कॉल ले रहे होते हैं तो कोशिश कीजे कि फोन को कान से थोड़ी दूरी में पकड़े क्योंकि रेडियेशन की क्वांटिटी इन्वर्सली प्रपोश्चनल होती है डिस्टेंस या दूरी से अगर आपने दू इन्च का भी डिस्टेंस रखा तो रेडियेशन 50% हो जाएगा और अगर आपने हेड़ सेट या इयर फोन का इस्तेमाल किया या हैंड्स फ्री यूज किया तो और भी अच्छा जितना हो सके फोन शरीर से दूर रखने की कोशिश कीजे नमबर पांच रात में फोन साथ लेकर ना सोई और तक्ये के नीचे तो बिलकुल न रखे तो कि ये आपको इस घातक रेडियेशन का लॉंग एक्सपोजर देगा और नुकसान भी घातक होंगे कोशिश कीजे रात को अपने बेडरूम को नो मुबाइल जोन बनाने की अगर रात में मुबाइल चेक करने की लट ही लग गई है तो कोई मुबाइल स्टेंड जैसा प्रोड़क्ट यूज कीजे जिससे आपको उसे शरीर के पास न रखना पड़े और हाथ टांग कर भी न रखने पड़े ब्लूटूथ हैडफोन बिल्कुल भी नहीं इस्तमाल करें साथ ही तेज गती से मूव करते वक्त या बाइक कार ट्रेन में मुबाइल फोन न यूज करें ऐसा करने से न सिर्फ रोड एक्सिडेंट्स का खत्रा बढ़ जाता है बलकि हाई स्पीड में मूव करते वक्त आपका फोन लगतार टावर चेस करता रहता है इसलिए इस वक्त रेडियेशन सबसे आधिक और तेज होता है नमबर साथ फोन में बात करते वक्त लगतार साइट्स चेंज करते रहें ताकि कम से कम एक्षपोजर हो नमबर आठ बैटरी लो होने पे भी फोन यूज ना करें इस वक्त रेडियेशन स्ट्रॉंग होता है नमबर नौ सबसे ज़रूरी बात सबसे कम S.A.R. स्पेसिफिक अब्सॉप्शन रेट रेटिंग्स वाला फोन यूज करें कुछ पॉपुलर प्रांट्स की ये रहें लिस्ट दोस्तों आने वाली जनरेशन में नौमोफोबिया जैसे बीमारी होने के प्रबल चांसे से नौमोफोबिया एक ऐसी मानसिक बीमारी है जिसमें मरीज बिना सलफोन के रहने के खौफ से गरस्त होता है ऐसे लोग मोबाहिल के बिना रहने से डरते हैं तो आने वाली जनरेशन को इस बिमारी से बचाएं और ये वीडियो मैसेज जितना हो सके शेयर करें वाटसाप पर, फेसबुक पर और यूटूब पर जान लो ये फोन तुम्हारे जान ले लेगा धन्यवाद झाल